ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एकदंत संकष्टी चतुर्थी के मुहूर्त के बारे में, पूजा विधि के बारे में और साथ ही मैं सुनाऊंगी आपको एकदंत भगवान की कथा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय जरूर लिखिएगा। पहले दोस्तों जान लेते हैं एकदंत संकष्टी चतुर्थी के मुहूर्त के बारे में, किस दिन व्रत रखा जाएगा। 29 मई शनिवार के दिन एकदंत संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखा जाएगा। और दोस्तों, चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो रही है 29 मई की सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 30 मई रविवार की सुबह चार बजकर तीन मिनट पर। दोस्तों, क्योंकि संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रमा की पूजा के बाद ही व्रत का पालन किया जाता है, इसलिए 29 मई को चंद्रोदय का समय रहेगा रात दस बजकर पच्चीस मिनट पर। दोस्तों, यह थी जानकारी मुहूर्त के बारे में। आप जानते हैं कि चतुर्थी के दिन भगवान गणेश के किस रूप की पूजा करनी चाहिए और पूजा किस तरह से करनी चाहिए। ज्येष्ठ महीने में पड़ने वाली जो संकष्टी चतुर्थी है, उस दिन गणेश भगवान के एकदंत स्वरूप की पूजा की जाती है। दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि कुछ मूर्तियों में गणेश भगवान का एक दांत टूटा हुआ होता है, क्योंकि यह भगवान गणेश का एकदंत स्वरूप है और आज के दिन विशेष रूप से इसी स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। भगवान गणेश का यह एकदंत स्वरूप कैसे बना और कब से इसकी पूजा की जाने लगी, इसके बारे में जो कथा है वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी। सबसे पहले जान लेते हैं कि आज के दिन पूजा किस तरह करनी चाहिए। दोस्तों, चतुर्थी के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने के बाद आप साफ लाल रंग के वस्त्र पहनिए, हाथ में जल लेकर या फूल और अक्षत लेकर आप व्रत का संकल्प लीजिए। उसके बाद आप एक आसन पर बैठ जाइए, अपने मंदिर को पवित्र कर लीजिए और सबसे पहले एक साफ चौकी पर आप पीले रंग का वस्त्र बिछाकर या लाल रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान गणेश के एकदंत स्वरूप की प्रतिमा की स्थापना कर लीजिए। अगर आपके पास ऐसी प्रतिमा नहीं है तब आप घर में ही गाय के गोबर में हल्दी मिलाकर एक प्रतिमा बना लीजिए गणेश भगवान की, जिसमें आपको एक दांत टूटा हुआ रखना है। इस मूर्ति को चौकी पर स्थापित करने के बाद उन्हें वस्त्र अर्पित करें, तिलक, रोली, कुमकुम, अक्षत लगाएं और उसके साथ ही उन्हें मौली अर्पित करें। वस्त्र के नाम पर आप उन्हें मौली भी अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही आज की पूजा में माँ लक्ष्मी जी का भी ध्यान आपको जरूर करना है, उनकी भी पूजा करनी है। इसके बाद घी का दीपक जलाकर, धूप दीपक जलाकर भगवान गणेश की पूजा प्रारंभ करनी चाहिए। ओम गंग गणपते नमः या फिर ओम श्री गणेशाय नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए आपको अपनी पूजा करनी चाहिए। आज की पूजा में एक विशेष मंत्र का जाप आपको करना है, जो कि एकदंत स्वरूप का ही मंत्र है। इस मंत्र का जाप आपको कम से कम 11 या 21 बार करना है। मंत्र इस प्रकार है: एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। महाकर्णाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। गजाननाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। यह भगवान का सिद्धि मंत्र है। इस मंत्र के जाप से आपकी जो भी मनोकामना है वो पूरी हो सकती है, इसलिए आज की पूजा में इस मंत्र का जाप करना मत भूलिएगा। अगर आपके घर में सुख शांति का अभाव है, परिवार के लोग आपस में एक दूसरे से ठीक से बात नहीं करते हैं, तब आपको चतुर्थी के दिन से लगभग 11 दिन तक इस मंत्र का जाप हर रोज पूजा करते समय करना है। कम से कम 11 बार इस मंत्र का जाप करना है। ऐसा करने से आपके घर की सुख समृद्धि और शांति में वृद्धि होती है। पूजा करते समय दोस्तों मुंह हमेशा पूरब या फिर उत्तर दिशा की तरफ रखना चाहिए। पूजा करते समय भगवान को लड्डू या तिल से बने कोई भी मिठाई का भोग जरूर लगाना चाहिए। भगवान गणेश को मोदक और लड्डू बहुत प्रिय हैं। संभव हो तो आज के दिन मोदक और लड्डू का भोग भी लगाएं। दूर्वा उन्हें जरूर अर्पित करें। इस तरह गणेश चालीसा का पाठ करें, भगवान गणेश के स्तोत्र का पाठ करें। व्रत की कथा आपको दोनों ही समय सुननी चाहिए, लेकिन शाम की पूजा में आपको व्रत की कथा जरूर सुननी चाहिए। धूप दीपक जलाने के बाद कपूर जलाकर उनकी आरती कीजिए। आरती करने के बाद क्षमा याचना कीजिए और अपना व्रत प्रारंभ करिए। साफ शुद्ध मन से व्रत रखिए। सारा दिन भगवान गणेश के मंत्रों का जाप आप कर सकते हैं, उनका ध्यान आप करिए। इसके साथ ही दोस्तों एक और बात कि अगर आपकी मनोकामना है, उसे आप चाहते हैं कि शीघ्र पूरी हो जाए, इसके लिए आप भगवान गणेश से सारा दिन मन ही मन प्रार्थना करते रहिए कि आपकी जो भी मनोकामना है वो जल्दी पूरी हो सके। आप देखिएगा कि आपकी मनोकामना कितनी जल्दी पूरी होती है। व्रत के दिन कुछ ना कुछ दान जरूर करें, क्योंकि पारण हमेशा दान करने के बाद ही करना चाहिए, क्योंकि रात का समय होता है, आप दान इस समय नहीं कर सकते तो अगले दिन आप दान कर सकते हैं या फिर आप व्रत के दिन भी दान कर सकते हैं। शाम को चंद्र देवता की पूजा करने के साथ ही आपको व्रत की कथा सुननी चाहिए और उसके बाद आपको अपने व्रत का पालन कर लेना चाहिए। चंद्र देवता को मीठा जल अर्पित करना चाहिए। अगर पति पत्नी दोनों ही मिलकर इस व्रत को करते हैं तो उनमें आपस में प्रेम बढ़ता है, उनके संबंध मधुर बनते हैं। दोस्तों चंद्र देवता की पूजा विधिवत तरीके से करनी चाहिए। मीठा जल अर्पित करने के साथ ही धूप दीपक जलाकर उनकी भी पूजा करनी चाहिए और कम से कम 3 बार ओम सह चंद्रमसे नमः इस मंत्र के जाप के साथ अपनी ही जगह पर परिक्रमा भी करनी चाहिए। दोस्तों यह थी जानकारी पूजा विधि और मुहूर्त के बारे में। अब सुनते हैं भगवान एकदंत की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार की बात है जब भगवान शिव और मां पार्वती अपने शयन कक्ष में विश्राम कर रहे थे। उस समय मां पार्वती ने गणेश जी को आदेश दिया कि वो उनके कक्ष के बाहर पहरा दें और किसी को भी अंदर ना आने दें। मां की आज्ञा गणेश जी के लिए आदेश थी। उन्होंने वैसा ही किया और कक्ष के बाहर पहरा देने लगे।
और फिर क्या हुआ कि उसी समय अचानक परशुराम वहां पहुंच गए। परशुराम भगवान शिव से मिलने के लिए बहुत उत्साहित थे। दरअसल उस समय पृथ्वी पर राजा कार्तवीर्य का अत्याचार बहुत बढ़ गया था और परशुराम ने इसी कारण उसे मार भी दिया था। और इसी बात की सूचना भगवान भोलेनाथ को देने के लिए वह कैलाश पर्वत पर पहुंचे थे। भगवान शिव के कक्ष की ओर परशुराम को तेजी से बढ़ता देखकर गणेश जी उनके रास्ते में आ गए और उन्हें रुकने को कहा। लेकिन परशुराम भगवान शिव से मिलने के लिए बहुत उत्सुक थे, इसलिए उन्होंने कहा कि मुझे भगवान शिव से मिलना ही है। परशुराम की इस बात को सुनकर गणेश जी बोले, मैं आपको अंदर नहीं जाने दे सकता क्योंकि मां ने किसी को भी अंदर न आने का आदेश दिया है। गणेश जी की यह बात सुनकर परशुराम गुस्से से लाल हो गए। उन्होंने कहा, तुम नहीं जानते मैं कौन हूं? तुम मुझे भगवान शिव से मिलने से नहीं रोक सकते। इस पर गणेश जी ने कहा, आप कोई भी हो, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे लिए तो मेरी माँ का आदेश सबसे जरूरी है। मैं आपको किसी भी सूरत में अंदर नहीं जाने दे सकता। गणेश जी की इन बातों से परशुराम का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। वह बोले, अगर तुम मुझे अंदर नहीं जाने दोगे तो मैं तुम्हें हटाकर जबरदस्ती अंदर जाऊंगा। इतना कहकर परशुराम कक्ष की ओर आगे बढ़ने लगे, लेकिन गणेश जी परशुराम को अंदर जाने से रोकने के लिए उन्हें धक्का दे देते हैं। इस तरह परशुराम गणेश जी के धक्के से दूर जाकर गिर गए। अब तो परशुराम का धैर्य जवाब दे गया और उन्होंने गणेश जी को युद्ध के लिए ललकारा। ऐसे में गणेश जी को उनसे युद्ध करना पड़ा। गणेश परशुराम में भीषण युद्ध हुआ। परशुराम के हर प्रहार को गणेश जी निष्फल करते गए और अंत में क्रोध के वशीभूत परशुराम ने गणेश जी पर शिव से प्राप्त परशु से ही वार कर दिया। गणेश ने पिता शिव से परशुराम को मिले परशु का आदर रखा और इस बार जैसे ही परशुराम ने उन पर वार किया, गणेश जी ने अपने दांत पर उनका यह वार झेल लिया, जिसकी वजह से उनका एक दांत टूट गया। पीड़ा से गणेश जी कराह उठे और पुत्र की पीड़ा सुनकर मां पार्वती कक्ष से बाहर आई। गणेश जी को इस अवस्था में देखकर परशुराम पर क्रोधित होकर वह दुर्गा के स्वरूप में आ गई और यह देखकर परशुराम समझ गए कि उनसे बहुत भयंकर भूल हो गई है। मां पार्वती के क्रोध को देखकर परशुराम ने उनसे क्षमा याचना की और गणेश जी की विनम्रता की प्रशंसा भी की। इस प्रकार अपनी गलती का एहसास होने पर परशुराम ने गणेश को अपना समस्त तेज, बल, कौशल और ज्ञान आशीष स्वरूप प्रदान कर दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि आज से गणपति भगवान एकदंत स्वरूप के लिए भी जाने जाएंगे और तभी से भगवान गणेश को एकदंत भी कहा जाता है।
दोस्तों, वैसे तो भगवान गणेश के एकदंत स्वरूप के बारे में और भी कथाएं प्रचलित हैं, लेकिन जो कथा विशेष रूप से एकदंत संकष्टी चतुर्थी के दिन सुनी जाती है वो कथा मैंने आप सभी को सुनाई है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो और ये कथा आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय जरूर लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाली वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके।